सुनिये सुना रहा हुए एक दास्तान है सावन का महीना बड़ा पावन महान है सुनिये सुना रहा हुए एक दास्तान है सावन का महीना बड़ा पावन महान है लाखो कवडिया जाते हैं स्री बाबा धाम को जपते हुए उमंग में बंबं के नाम को एक लौता बेटा बाप का माता का नावनिहाल कावड चड़ाने के लिए वो भी चला एक साल उसकी पत्नी बोली के आपके संग मैं भी जाऊंगी कावड आपके साथ में जाकर चड़ाऊंगी खुश्यों में जूमते हुए वो दोनों चल पड़े भोले को जल चड़ाने के लिए घर से निकल पड़े सुल्तान गंज में पहुँचकर जहां से जल भरा जाता है गंगा के किनारे खुश होके देखने लगे मेले के नजारे पती बोला आ रहा हूँ मैं अश्नान कर अभी फिर पीछे तू नहाना आ जाओं मैं जबही और कूद पड़ा गंगा जी में डुकी लगाया फिर लाउट करके वो वहाँ वापस नहीं आया पत्नी को गया छोड़ के ली संसार में वो बह गया स्री गंगा जी की वीकदार में चारो तरब में जैसे एक चितार मच गया गंगा के किनारे में हाहा कार मच गया पत्नी पजार खाती थी रोती थी जार जार के भोले तूने लूट लिया मेरा सोने का संसार कावड चड़ाने आये थे खुशियों में जूमते पर लुट गई अब भोलेगी मैं तेरे द्वार में लो संभालो प्रभु अपनी कावड लुट गई मैं अभागन यहां पे लो संभालो भोले अपनी कावड लुट गई मैं अभागन यहां पे लुट गई मैं अभागन यहां पे लुट लिया तुमने मेरे सोने के संसार को कर दिया विरान महकते हुए गुलजार को कौन कह रहा है के तू दानी दयावान है दीन और निरबल पे सदा रहता में हरवान है आज सभी बात तेरी मैंने लिया जान है बस निर्ज़ई का ठोर है पत्थर का दू भगवान है अरे उठ गया विश्वास मेरा आज तेरे नाम से क्या कहूंगी दुनिया को जाकर के तेरे खाम से ओ मैं भी चली जाओंगी दुनिया से नाता तोड कर अब यही मर जाओंगी पत्थर से सर को पोड कर तब देखके उस दुखिया को सब लोग तरस खाते थे कोई देता था तसली और कई समझाते थे पर नहीं था उसको अपनी दीन ओ दुनिया का ख्याल खाड़ती थी कपड संके नोच्यती थी सर के बाल और फिर कभी कहती थी भोने जूटा तेरा नाम है अरतीन और दुखियों के कभी आता नहीं काम है ये लो संभालो ये लो संभालो प्रभु अपनी काल लुट गई मैं अभाग यहावे लुट गई मैं अभाग यहावे लो संभालो बोले अपनी काल लुट गई मैं अभाग यहावे लुट गई मैं अभाग यहावे लुट गई मैं अभाग यहावे के पैरों के हालत क्या होते हैं और वैसे भी सच्चाई तो यह है इरादे सेकडों बनते हैं बनके तूट जाते हैं और वही कावर उठाते हैं कि कंठ में जलन और बाल थे बिखरे हुए कपड़े बदन के तार तार राह में गिर पड़ती थी बेहोश हो के बार बार तब देखकर के हाल एक संत को आई दया और पानी पिला गर के पूछने लगे बेटी बता अरी हाल जरा अपना सुना दे यहां पे बैठ़कर किस लिये दू किस लिये दू पिर रही है मारी मारी दर बदर रोके वो कहने लगी बस पूर्ट गया भाग है आज इस दुनिया में मेरा लुट गया सुपाग है संत बोले संत बोले बेटी तु हिम्मत से जरा काम ले एक दफा भोले प्रभू का प्रेम से तू नाम ले अरी देते हैं सब को सहारा तू उन्ही को याद कर जो भी तुझको कहना है चल के वही फरियाद कर वो चीश करके कहने लगी जूटा तेरा ज्यान है अरे इस जगत में कोई भी इश्वर है ना भगवान है और मार ने उस शंत को पत्फर उढ़ाँ आगे बढ़ी और थर थरा के इस तरह कहते हुवे वो गिर पड़ी क्या ये लो संभालो ये लो संभालो हो ले अपनी कावर लुट गई मैं अ भागन यहाँ पे लुट गई मैं अभाग नियावे भूलो समालो प्रभू अपनी का लुट गई मैं अभाग नियावे लुट गई मैं अभाग नियावे पिर से किड़ो आखिर उस पत्ती पत्मी का मिला भोले के दर्बार में कैसे हुआ और वो संद कां थे फिर से कड़ो का वड़ियों की कावड जपटके कोड़ दी मार के पत्थर ना जाने कितनों के सर खोड़ दी और पीछे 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 आ गई वो भोले जी के द्वार में फिर पड़ी वो आउधे मुश्व शंभू के दरवार में और पॉली चीख मार के क्या तू ही वो भगवान है और कर दिया पगिया को मेरे तूने तो वीरान है क्या मिलाओ निर्दाई सुहाग मेरा लूट कर रोने लगी तिछकिया ले लेके भूट भूट कर के है अगर भगवान तो क्यूं सामने आता नहीं पिजली आसमान से क्यूं मुझ पे गिराता नहीं और सर को पटकने लगी शिवलिंग पे वो बार बार बहने लगी सर से उसके चारो तरफ खूं की धार के आज अरे आज तो प्रीथम को अपने लेके मैं घर जाऊंगी वरना तेरे भाम में सर फोड के मर जाऊंगी हो गई बेहोश तो कुछ लोगों ने मिलकर उसे एक जगा लिटा दिया मंदिर के ला बाहर उसे लोगों ने समझा ये किनारा चगत से कर गई ये कौन थी ये कौन थी बेचारी आज आके यहां मर गई फिर आई एक आवाज अरी भागेवान जरा आख खोल फिर आई एक आवाज भागेवान जरा आख खोल प्रेम से शिव भोले जी के नाम की जैकार बोल वो चौक करके देखने को खोली जब अपनी नजर उसके पती ही की कूद में रखाता है उसका सर खोली पती से लिपट ये कैसा चमतकार है भसके पती बोला ये शिव भोले का दरवार है अरी सूखे हुए बाग हुरदय के यहीं खिल जाते हैं मुत्ततों से बिछडे हुए भी यहीं मिल जाते हैं अरी मैं तो बह गया था बह गया था बह गया था बह गया था सिरी गंगाजी की धार में लोग कुछ नहा रहे थे धाट के उस पार में एक संद की पड़ी बहते हुए मुझ पे नजर कहते हैं कुछ लोग वो ही लाया मुझे तैर कर भोश में लाकर मुझे बतलाया वो तेरी खबर और बोला सीधे जा चला तू बाबा धाम की डगर अरे पत्मी तेरी कर रही है पस तेरा ही इंतजार तेरी जुदाई में हो गई है बेचारी बेहाल और पहर ही सी संद के सर से खोन की मोटी सिधार पूछा मैंने संद से ये देख करके बार बार क्या ये बाबा ये बाबा ये बाबा कैसे चोट लगी है मुझे बताये मुझे कोई बात अपने दिल की ना चुपाईये वो संद बोले अरे मेरी एक बेटी है कुछ से में आज भार कर भूड दिया सर मेरा पत्थर से मार मार कर और मुश्कुरा के कहने लगे उसका ये उपहार है पर मेरी पगली बेटी को मुझसे बड़ा ही प्यार है अरे है बड़ी जित्ती अभी दुनिया से वो नादान है पर कुछ भी हो मैं हूँ पिता और वो मेरी संतान है तब तो वो घबरा गई सुनकर पती देव के बयान को के नात मैं भी तो मार बैठी थी एक संद दयावान को और पत्नी बोली क्या फिर पत्नी बोली नात अब कावड अभी मंगाईए और मेरे साथ भोले जी को चल के जल चड़ाईए हाथों में जल पात्र लिये दोनों जब आगे बढ़े देखा मुस्खुराते हुए संत को वहां खड़े और देख करके उनको वहां हो गए हैरान है क्या जिव्य रूप उनका है चेहरा प्रकाशवान है फिर उन्हें दिखलाई पड़ा पहती है चटा से कंग और भोले बाबा थे खड़े हसते हुए गोरी के संग खामने को शिव चरण वो दोन जब आगे बढ़े लोप हो गए भोले जी शिव लिंग पे वो गिर पड़े अब रोके वो कहने लगे गलती छमा कर दीजिए आपके शरण में है बाबा दया कर दीजिए धन्य है माया तेरी दूदानी दयावान है चरणों में अपना ये हम मुर्ख है नादान है भेद कोई पाया नहीं पार है पूझता है तुमको तभी तो सभी संसार है फिर दौन प्राणी भोले को कावर चड़ा हुए प्रसन और काने लगे शर्मा जल चड़ा के प्रेम से भजन क्या गिलो संभालो लो संभालो लो संभालो लो संभालो भोले अपनी काल बन गई मैं सुहाग मी यहाँ बन गई मैं सुहाग मी यहाँ पे बन गई मैं सुहाग मी यहाँ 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 बन गई मैं सुहाग म झाल झाल